EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका welcome है। इस भाग में हम लोग मॉडर्न इंडिया यानी आधुनिक भारत के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और यह प्रश्न एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए इस सेशन के प्रश्नों को हम लोग प्रारंभ करते हैं और आप लोग EXAM21 channel को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन तत्काल मिल जाए। तो आइए इस सेशन के प्रश्नों को हम लोग प्रारंभ करते हैं और इस सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है, लाठी क्लब की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? Option A Bhagat Singh, option B Lala Lajpat Rai, option C Bal Gangadhar Tilak and option D Bipin Chandra Pal. इसका सही आंसर होगा सी, बाल गंगाधर तिलक ने लाठी क्लब की स्थापना की थी। ओके, अगला प्रश्न है, असम को बंगाल से अलग किया गया। ऑप्शन ए 1874 में, ऑप्शन बी 1878 में, ऑप्शन सी 1880 में एंड ऑप्शन डी 1884 में। इसका सही आंसर होगा ए, 1874 ईस्वी में असम को बंगाल से अलग किया गया। और आप लोग ध्यान रखिएगा, यह क्वेश्चंस इंदिरा जीएस इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म पर भी अवेलेबल है, वहां पर भी जाकर के आप लोग इन प्रश्नों को देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, मद्रास महाजन सभा की स्थापना हुई अठारह सौ चौरासी में, ऑप्शन बी 1886 में, ऑप्शन सी 1890 में, ऑप्शन डी 1895 में। इसका सही आंसर होगा ए, अठारह सौ चौरासी में। अगला प्रश्न है, सेंट्रल बैंक की स्थापना किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ? Option A Lord Hardinge, option B Lord Reading, option C Lord Wavell and option D Lord Minto. इसका सही आंसर होगा ए, लॉर्ड हार्डिंग के समय में और सेंट्रल बैंक की स्थापना 1911 में हुआ। तो और लॉर्ड हार्डिंग का शासनकाल 1910 से 1916 तक था। ओके, अगला प्रश्न है, 1937 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Faizpur, option B Haripura, option C Tripura and option D Meerut. इसका सही आंसर होगा ए, फैजपुर। अगला प्रश्न है, खेड़ा आंदोलन कब हुआ? Option A 1918, option B 1920, option C 1921 and option D 1922। इसका सही आंसर होगा ए, 1918 में खेड़ा आंदोलन हुआ और खेड़ा किसानों का आंदोलन था। लगान वृद्धि के कारण किसानों ने आंदोलन कर दिया और इस आंदोलन का नेतृत्व भी गांधी जी द्वारा किया गया था। ओके, अगला प्रश्न है, प्रश्न है ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना लंदन में हुई। ऑप्शन ए अठारह सौ उनतालीस में, ऑप्शन बी 1845 में, ऑप्शन सी 1848 में एंड ऑप्शन डी 1855 में। इसका सही आंसर होगा ए, अठारह सौ उनतालीस में ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना लंदन में हुई। अगला प्रश्न है, मंगल पांडे किस रेजिमेंट के सैनिक थे? ऑप्शन ए तीसवीं, ऑप्शन बी चौंतीसवीं, ऑप्शन सी पैंतीसवीं एंड ऑप्शन डी छत्तीसवीं। इसका सही आंसर होगा बी चौंतीसवीं रेजिमेंट के सैनिक थे। ओके, अगला प्रश्न है, नील दर्पण के लेखक थे? Option A Sarat Chandra Chatterjee, option B Bankim Chandra Chatterjee, option C Rabindranath Tagore and option D Deenbandhu Mitra. इसका सही आंसर होगा डी दीनबंधु मित्र। भारतीय सिविल सेवा प्रारंभ हुई थी। ऑप्शन ए लॉर्ड केनिंग के समय में, ऑप्शन बी लॉर्ड कर्जन के समय में, ऑप्शन सी लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में and option D Lord Dalhousie के समय में। इसका सही आंसर होगा सी लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में भारतीय सिविल सेवा का प्रारंभ हुआ था और लॉर्ड डलहौजी के समय में अठारह सौ तिरपन ईस्वी में भारतीय सिविल सेवा में प्रतियोगी परीक्षा का प्रारंभ हुआ या प्रतियोगी परीक्षा आरंभ किया गया। ओके, अगला प्रश्न है, बहावी आंदोलन का मुख्य लक्ष्य क्या था? ऑप्शन ए अंग्रेजों के साथ अच्छे संबंध, ऑप्शन बी इस्लाम को शुद्ध करना, ऑप्शन सी अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन, ऑप्शन डी समाज सुधार का विरोध। इसका सही आंसर होगा बी इस्लाम को शुद्ध करना। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सूरत अधिवेशन में कांग्रेस पार्टी में फूट डालने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाया? Option A Bal Gangadhar Tilak, option B Motilal Nehru, option C Mohammad Ali Jinnah and option D Aurobindo Ghosh. इसका सही आंसर होगा ए बाल गंगाधर तिलक ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाया और बाल गंगाधर तिलक गरम दल के नेता थे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में फूट पड़ने का मुख्य कारण यही था कि नरम दल और गरम दल के नेताओं में आपस में वैचारिक मतभेद हो गया और गरम दल के नेताओं का प्रतिनिधित्व मुख्य रूप से बाल गंगाधर तिलक कर रहे थे, जिसके कारण कांग्रेस में फूट पड़ गई। ओके, अगला प्रश्न है, कॉमनवील और न्यू इंडिया नामक समाचार पत्र किसने निकाला? Option A Annie Besant, option B Ajit Singh, option C Mahatma Gandhi and option D Bal Gangadhar Tilak. इसका सही आंसर होगा ए एनी बेसेंट ने कॉमनवील और न्यू इंडिया नामक समाचार पत्र निकाला। अगला प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत में कौन आंदोलन चला? ऑप्शन ए बंग भंग, option B home rule league, option C असहयोग आंदोलन एंड ऑप्शन डी सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसका सही आंसर होगा B home rule league. Okay, क्योंकि बग बंग भंग आंदोलन 1905 में चला था, 1905 में चला था। होम रूल लीग आंदोलन 1916 में चला था और असहयोग आंदोलन 1920 में चला था और सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में चला था। ओके, इस प्रकार क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्वेश्चन कह रहा है प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत में कौन आंदोलन चला? तो होम रूल लीग आंदोलन, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वार यानी प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 तक चला था। ओके, तो 1914 से 1918 के बीच में जो आंदोलन हुआ होम रूल लीग आंदोलन हुआ 1916 में। इस प्रकार सही आंसर बी है। और होम रूल लीग आंदोलन से संबंधित नेता एनी बेसेंट थी और बाल गंगाधर तिलक थे। अगला प्रश्न है, आरंभ में यूरोपीय व्यापारियों का रुचि किसमें थी? ऑप्शन ए मसाले, option B silk, option C Neel and option D अफीम। इसका सही आंसर होगा मसाले, क्योंकि मसालों में मसाले की मांग यूरोप में सबसे अधिक थी, इसलिए सबसे अधिक लाभ मसाले पर ही व्यापारियों को, यूरोप व्यापारियों को मिलता था। ओके, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में सही कथन नहीं है। ऑप्शन ए प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930, यह सही है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन जो लंदन में हुआ था 1930 में हुआ था। ऑप्शन बी है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931, यह भी सही है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन भी लंदन में हुआ था और 1931 में हुआ था। ऑप्शन सी है तृतीय गोलमेज सम्मेलन 1932, यह भी सही है। तीसरे गोलमेज सम्मेलन का आयोजन लंदन में हुआ था और 1932 में हुआ था। ऑप्शन डी है सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित 1936, यह गलत है। सविनय अवज्ञा आंदोलन का स्थगन 1936 में नहीं अपितु 7 अप्रैल 1934 को गांधी जी द्वारा कर दिया गया था। ओके, यानी 1934 में 7 अप्रैल 1934 को सविनय अवज्ञा आंदोलन का स्थगन या स्थगित महात्मा गांधी जी द्वारा किया गया। इस प्रकार सही आंसर कथन सही नहीं है डी। अगला प्रश्न है, एन एस हिंदुस्तान जहाज के सैनिकों में 1946 में विद्रोह कहाँ किया? Option A Karachi, option B Bombay, option C Hooghly, option D Madras. इसका सही आंसर होगा ए कराची। अगला प्रश्न है, सर एंटनी मैकडॉनल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन किसके समय में किया गया? Option A Lord Ripon, option B Lord Dufferin, option C Lord Curzon and option D Lord Minto. इसका सही आंसर होगा सी लॉर्ड कर्जन के समय में किया गया था। ओके, अगला प्रश्न, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था? Option A C Rajagopalachari, option B Lord Wavell and option C Lord Mountbatten and option D Acharya J B Kripalani. इसका सही आंसर होगा ए सी राजगोपालाचारी।
भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे, ओके? और जबकि लॉर्ड माउंटबेटन स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। तो यह प्रश्न कह रहा है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल, इस प्रकार सी राजगोपालाचारी आंसर सही होगा। तो यह इस, इस सेशन के important क्वेश्चन थे और आप लोग इन प्रश्नों को अच्छे से देखिएगा। फिर हम लोग इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ मिलते हैं अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।